ठंड आ रही है और साग खाना तो बनता है तो आज मेरे किचन में बनने जा रहा है लाल साग की रेसिपी। उसके लिए मैंने यहाँ पर लगभग आधा किलो लाल साग लिया है, जिसको red spinach भी बोलते हैं। इसको अच्छे से इसके पत्ते को अलग कर लेना है इसके जड़ से तो ज़्यादा डंटी को ना रखें, बस इसके जो आगे के पत्तों के हिस्से होते हैं बस उनको तोड़ लें और अच्छे से वॉश कर लें। बिना काटे हुए पहले इसको वॉश कर लेना है अच्छे से, काटने के बाद वॉश ना करें। अब इसको छोटे छोटे पीसेस में चॉप्ड कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने चॉप्ड कर लिया है। तो अब मैंने यहाँ पे चॉप्ड टमाटर और प्याज लिया है और ब्लैक पेपर पाउडर है, हरी मिर्च है, जीरा, काली राई, लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च है, लहसुन और नमक। और यहाँ पर मैंने तेल लिया है। आइए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। और ये चॉप्ड हमारे साग तो हैं ही। मैं यहाँ पे कुकर का यूज़ कर रही हूँ तो प्री हीटेड कुकर में मैंने ऑयल डाला, जीरा, काली राई, ग्रीन चिली चॉप्ड किए हुए डाल देंगे और सूखी लाल मिर्च, लहसुन ये भी चॉप्ड किया हुआ है। अब इसको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। अब इसमें हम हींग ऐड करेंगे तो अ पिंच ऑफ हींग ऐड कर दें। अब इसमें प्याज ऐड करेंगे और टमाटर ऐड करेंगे जो कि हमने चॉप्ड करके रखा था। तो यहाँ पर मैंने वन मीडियम साइज़ का टमाटर और वन मीडियम साइज़ का प्याज लिया था। अब इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें और ब्लैक पेपर डालकर इसको सौटे कर लेंगे। तो कुछ मिनटों के लिए सौटे करें। अब हम इसमें जो साग हमने काट के रखा था उसको ऐड कर देंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन को भी हिट करना ना भूलें ताकि मेरे रेसिपीज़ की न्यू नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो अब यहाँ पर हमने साग को डाल के दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर पकने देंगे। तो यहाँ देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब इसको अच्छे से चला लेना है। बस चलाते हुए हमें इसको अच्छे से भून लेना है ताकि इसका जो भी कच्चापन है वो दूर हो सके। अब मैं इसमें a pinch of sugar add कर रही हूँ। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप्स है, इसको ज़रूर फॉलो करें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब कुकर का लिड लगा देंगे और इसे पकने देते हैं एटलीस्ट टू विसल आने तक स्लो फ्लेम पे। दो विसल आ चुकी है, अब इसे ठंडा होने देते हैं। तो ये देखिए कुकर हमारा ठंडा हो चुका है। अब लिड को ओपन करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें पानी है अभी, तो इसको पानी को अच्छे से सुखा लेना है और मैशर की हेल्प से मैश कर लेना है। तो ये देखिए मैं यहाँ पे मैशर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। इसको अच्छे से मैश कर लेंगे।
अब मिक्स करते हुए पानी को सारा सुखा लेंगे। तो यहाँ पे ये रेडी है सर्व करने के लिए। तो मैंने एक प्लेट पे इसको सर्व किया है। तो इस ठंड आप लाल साग को ज़रूर खाएँ। अभी तो ठंड में पालक की साग, बथुए की साग, बहुत से साग आ चुके हैं। तो आप इसको रोटी, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। ठंड में गर्मा गर्म सर्व करें। तो मैंने यहाँ पर टमाटर, प्याज और हरी मिर्च के साथ सर्व किया है। Thank you for watching. Bye bye.